हाई फ्रेंज में हूँ माना वेलकम तो मुवी शूवी दोस्तो मैरे भूमन सीरीज का लोग काफी टाइन से इंतिजार कर रहे हैं इसका ट्रेलर काफी ज़्यादा इंप्रेसिव था एक स्टॉंग रीजिन ये भी था कि जी फाइफ का जो कॉंटेंट है फेबरी और मार्च में कंपेरिटिबली कम आया था तो लोगों अब ये लग रहा है कि शायद ये OTT प्लाटफॉम और अब कॉलिटी के उपर ज़्यादा फोकस करेगा ना कि कॉंटिटी के उपर दूसरा दिस सीरीज is based on a very famous novel written by Manjoo Kapoor और जिस तरीके से women के different life stages pre or post marriage दिखाने का promise किया गया वो girls को काफी ज़्यादा relatable लग रहा था और आजकल के boys भी जो feminism में believe करते हैं वो बस इस सीरीज को देखना चाहते हैं ताकि women का objectification ना हो और वो अपने partner को equal status दे पाएं ये काफी गंभीर सीरीज है जो समझने के लिए आपको wisdom चाहिए इतनी wait हो रही है तो ऐसा लग रहा है मुझे भी कि शायद audience तरीके के content के लिए तैयार है जब मैं ये बोल रहा हूँ कि इस तरीके content ये काफी ज़्यादा bold content है इसमें कोई explicit scene नहीं है पर जो सोच है वो काफी ज़्यादा bold है ये आस्ता और पीपलिका की कहानी है जो rise करते हैं religion, sexual और societal boundaries में जब उन दोनों की जो खाली पन है कोई और नहीं समझ रहा होता है Z5 ने इसको release करने का जो दिन भी चुना है को एकदम perfect दिन है यानि women's day वाले दिन 8th March 2021 को पर Z5 ने इसके release time को थोड़ा सा secretive रखा है most probably ये series आज रात को 12 बजे release हो जाएगी यानि जब date change होगी 7th March से 8th March को 12 बज़ के एक मिनट पर ये OTT platform Z5 platform पर available होने ही चाहिए ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि ये series prime time 6 p.m कल यानि 8th March को भी release हो तो मैंने Z5 को mail डाल दिया है और time confirm होते ही मैं आपको inform करूँँगा बहराल 99% chances ये हैं कि आज 12 बज़े ये release हो जाएगी so stay tuned मैं भी इस series को देखूँगा और उसके बाद इसको कठे मिलके review करेंगे see you and don't forget to subscribe to channel और जब आप subscribe करो तो all notifications को on कर लेना bye